नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, paper hacker में आपका स्वागत है। आज जो देखने वाले हैं वो History का लेक्चर नंबर जो हो जाएगा अपना वो हो जाएगा सिक्स, ठीक है। इससे पहले फाइव लेक्चर आपको मैंने प्रोवाइड कर रखे हैं, नहीं देखे हैं तो बिल्कुल देख लेना, क्योंकि सारे के सारे MCQ क्वेश्चनों की आपकी सीरीज चल रही है। क्योंकि हाल ही में आपको जो एग्जाम है वो MCQ होने वाले हैं। जिस जो जो यूनिवर्सिटी में MCQ हो रहे हैं उनके लिए बहुत ही लाभदायक रहने वाले हैं, क्योंकि सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ओनली एक हज़ार क्वेश्चन है ये, ठीक है। एक हज़ार क्वेश्चन में से सौ क्वेश्चन, मतलब दस क्वेश्चनों में से एक क्वेश्चन आपको यहाँ से देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर। आज की बात करते हैं तो आज जो हमारा हो जाएगा BA पार्ट वन का है, सेकंड सेमेस्टर History का, ठीक है। पहली बात आपको क्वेश्चन यहाँ से भी एक उठ सकता है कि ये बताएगा जो आपका सेकंड सेमेस्टर है वो History कहाँ से कहाँ तक लिया गया है। तो ध्यान रखना, इसे मध्यकालीन भारत का इतिहास कहते हैं। ये अपना हो जाता है बारह सौ छह से लेकर, जब दिल्ली सल्तनत का उदय होता है बारह सौ छह से लेकर सत्रह सौ सत्तावन, ठीक है, सत्रह सौ सत्तावन तक, मतलब मुगल कालों का अंत तक यहाँ पर आपको दे रखा है। तो ये सन भी आपसे पूछ सकता है, तो ये भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अब बढ़ते हैं हमारे खिलजी वंश की ओर, क्योंकि गुलाम वंश हमने खत्म कर रखा है। गुलाम वंश के अब कौन सा आएगा, खिलजी वंश आएगा। तो खिलजी वंश के बारे में हम देखेंगे MCQ क्वेश्चनों के लिए, ठीक है। तो बढ़ते हैं, अब हमारा स्टार्ट होता है यहाँ से खिलजी वंश, ठीक है, खिलजी वंश। तो बात करते हैं खिलजी क्रांति या फिर खिलजी वंश यहां से हमारा स्टार्ट हो, क्योंकि गुलाम वंश हमारा समाप्त हो चुका है, तो क्रांति भी कह सकते हैं या इसे वंश भी कह सकते हैं, ठीक है। खिलजी वंश यहां से स्टार्ट होता है और खिलजी वंश कब से कब तक रहता है ये भी आपको याद होना चाहिए, क्योंकि हमारा जो गुलाम वंश था, कौन सा था, गुलाम वंश, ठीक है। जो हमारा गुलाम वंश था वो कब से कब तक चला था, तो आपको पता है गुलाम वंश जो चला था बारह सौ छह से लेकर बारह सौ छह से लेकर इसे हमने उल्टा कर दिया था बारह सौ नब्बे तक। बारह सौ छह से लेकर बारह सौ नब्बे तक क्या चला था हमारा, गुलाम वंश चला था। अब बारह सौ नब्बे से लेकर बारह सौ नब्बे से लेकर सिर्फ तीस साल, कितने, सिर्फ तीस साल जो कौन चलाता, खिलजी वंश चलाता, तो हो जाता है तुम्हारा तेरह सौ बीस, है ना। तेरह सौ बीस तक, बारह सौ नब्बे से लेकर तेरह सौ बीस तक क्या आता है हमारा खिलजी वंश आता है, ठीक है। तो ये डेट आपको याद होना चाहिए, डेट कौन सी है, बारह सौ नब्बे से लेकर तेरह सौ बीस। अब बढ़ते हैं आगे की ओर, ठीक है। अब खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था और खिलजी वंश का अंतिम शासक कौन था, इसके बारे में फटाफट कमेंट में लिखना है सभी लोगों के लिए, ठीक है। अगर बात करते हैं खिलजी वंश का प्रथम शासक, ठीक है, प्रथम शासक, और यहीं लिख दो अंतिम शासक, ठीक है, क्योंकि ये पूछेगा आपसे एग्जाम में। तो खिलजी वंश का प्रथम शासक जो हो जाता है वो हो जाता है जलालुद्दीन खिलजी।
जलालुद्दीन, ठीक है, जलालुद्दीन खिलजी हो जाता है, ठीक है। और बात करें अंतिम शासक कौन था खिलजी वंश का, तो वो हो जाता है खुसरो शाह। खुसरो खां भी दे देता है और खुसरो शाह भी दे देता है, ये भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। कभी कभी खुसरो खां देखने को मिलेगा और कभी कभी खुसरो शाह देखने को मिल सकता है, और इसका नाम खुसरो के जगह सुसरो भी कहीं कहीं दे रखा है, सुसरो, ठीक है, सुसरो खां या फिर सुसरो शाह, तो इन दोनों में से कुछ भी मिले, ठीक है, नाम एक के ही हैं। कभी कभी आपको खुसरो शाह या खुसरो खां देखने को मिलेगा, कभी कभी सुसरो शाह या सुसरो खां यहां पर देखने को आपको मिल सकता है, ठीक है। ये सब इसी का नाम है खुसरो शाह का ही, ठीक है। अब बढ़ते हैं, प्रथम शासक देख लिया, अंतिम शासक देख लिया, हमने इसका कार्यकाल भी देख लिया। कार्यकाल हो जाता है बारह सौ नब्बे से लेकर बारह सौ नब्बे से लेकर तेरह सौ बीस, ओनली तीस साल इसका कार्यकाल होता है गुलाम वंशों का, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे की ओर। प्रथम शासक वो हम आगे देखेंगे, अभी हम क्या देख रहे हैं, खिलजी की क्रांति, ठीक है। तो बताइएगा पहला क्वेश्चन दे रखा है, इसका आंसर क्या होगा। दे रखा है कैखू, जो कैखू सरब कौन था, कैखू सरब जो था वो कौन था, ये आपको यहां पर बताना है, ठीक है। राइट आंसर दीजिएगा फटाफट कमेंट में, बताएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। कैखू शरब कौन था, बलबन का पुत्र, बलबन का भतीजा, बलबन का पोता, या फिर हो जाता है बलबन का भाई। राइट आंसर अपना क्या होगा? बिल्कुल इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बलबन का पोता। क्या रहने वाला है भाई? बलबन का पोता, यहां पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। कैसे याद करें इसके लिए, मैंने आपसे पहले ही बताया है, बलबन का बेटा हुआ करता था, बलबन के बेटे का नाम क्या था? कैकुबाद। कैकुबाद कौन था? बलबन का बेटा था। फिर उसके बाद करते हैं कैकुबाद का बेटा आता है कौन? कैमूर्स। कैमूर्स। और एक ये भी था कौन? कैखू शरब। कौन था? कैखू शरब। और भी हो जाते हैं मगर ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो आपके एग्जाम में यहां से पूछ सकता है, तो ध्यान रखना। बलबन का पोता कौन था? बलबन का पोता कैमूर्स भी होता है और कैखू शरब भी होता है, तो ध्यान रखना यहां पर भी कै देखने को मिलेगा, यहां पर भी कै और यहां पर भी कै देखने को मिलेगा, ठीक है। मगर ध्यान रखना है कैकुबाद इसका बेटा था, बाकी जहां पर कै देखने को मिले वो लगा देना कौन था, इसका पोता था। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है कैकुबाद सुल्तान बनने के समय आयु क्या थी इसकी, ये आपको बताना है।
जो कैकुबाद था बलबन का बेटा जो था कैकुबाद, उसका सुल्तान बनने की समय आयु कितनी थी, ये आपको बताना है। सत्रह वर्ष, बीस वर्ष, बाईस वर्ष या फिर चौबीस वर्ष। राइट आंसर क्या होगा? कैकुबाद जो बलबन का बेटा हुआ करता था, इसको सुल्तान बनने के समय इसकी आयु जो हुआ करती थी वो कितनी थी? सत्रह वर्ष थी। कितनी थी? सत्रह वर्ष थी। बहुत ही इजी प्रकार से याद रखना है, ठीक है, कितनी? सत्रह वर्ष। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहां दे रखा है फखरुद्दीन मोहम्मद था। फखरुद्दीन मोहम्मद कौन था ये आपको बताना है। दिल्ली का कोतवाल, दिल्ली का सूबेदार, दिल्ली का अमीर, दिल्ली का वजीर। राइट आंसर क्या रहने वाला है? फखरुद्दीन मोहम्मद था, कौन था? यह हो जाता है दिल्ली का कोतवाल। कौन? दिल्ली का कोतवाल। कैसे याद करें? फखरुद्दीन में आपको फा देखने को मिलेगा। क्या? फा। और फा बिल्कुल का की तरह होता है ना, बिल्कुल का की तरह होता है, तो का से आपको कोतवाल बिल्कुल याद रहने वाला है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। तो फखरुद्दीन मोहम्मद था, कौन था? दिल्ली का कोतवाल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और जिस किसी को इसकी पीडीएफ चाहिए, क्योंकि बिना पीडीएफ से आपको आ, मतलब याद नहीं होने वाला है, ठीक है, बिना पीडीएफ से याद नहीं होने वाला। यहां पर तो पढ़ोगे ही पढ़ोगे, साथ में क्या है पीडीएफ से खुद जो ट्रिक मैं यहां पर बता रहा हूं वही ट्रिक को रिवाइज करके फटाफट रिवाइज करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है निजामुद्दीन दिल्ली का था, क्या था ये आपको बताना है। निजामुद्दीन जो था दिल्ली का था, क्या था? वजीर था, दाद बेग था, सेनापति था या फिर अमीर था। राइट आंसर बताइएगा क्या होगा। निजामुद्दीन दिल्ली का था, क्या था? यहां देखिएगा ध्यान से, ना जा। निजामुद्दीन में क्या देखेंगे हम? निजामुद्दीन में निकालेंगे ना जा। अभी कोई जा रहा है तो उसकी कोई ना कोई स्पीड होगी, कोई ना कोई बेग होगा, तो यहां पर बेग देखने को मिलेगा, क्या हो जाएगा? दाद बेग, ठीक है, क्या हो जाएगा? दाद बेग। निजामुद्दीन दिल्ली का था, क्या था भाई? दाद बेग था। कैसे याद करें? निजाम में ना जा मिलेगा यहां पर, ठीक है, नाजा, हमने नाजा निकाल लिया बाहर के लिए। जब कोई जाएगा तो कोई ना कोई बेग से जाएगा, गति से जाएगा, तो यहां पर दे रखा है दाद बेग, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है कैकुबाद ने अपनी सेना का सेनापति बनाया था। जो कैकुबाद बलबन का बेटा हुआ करता था, उसने अपनी सेना का सेनापति किसे बनाया था यह आपको बताना है। पहला दे रखा है निजामुद्दीन को, जलालुद्दीन को, फिरोज को या फिर कच्छन को। राइट आंसर क्या होगा?
कैकुबाद ने अपनी सेना का सेनापति बनाया था। किससे बनाया था? जो बाद में खिलजी वंश का प्रथम शासक बनेगा उसी के लिए बनाया था। उसका नाम क्या था? जलालुद्दीन। क्या था? जलालुद्दीन। और यही क्या करेगा, इसके पोते का मतलब इसके बेटे को कैमूर्स को मारकर कहां बैठेगा? गद्दी पर बैठेगा। कौन? जलालुद्दीन। ठीक है, जो किसका सेनापति हुआ करता था? कैकुबाद का। बलबन के बेटे के कैकुबाद का सेनापति हुआ करता था जलालुद्दीन। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, देखा है खिलजी वंश का प्रथम सुल्तान था। खिलजी वंश का प्रथम सुल्तान कौन था आपको बताना है। जलालुद्दीन, फिरोज खिलजी, अलाउद्दीन या फिर इल्तुतमिश। खिलजी वंश का प्रथम सुल्तान कौन था? अभी हमने बताया था प्रथम कौन था? जलालुद्दीन। अंतिम कौन था? खुसरो शाह। ठीक है, तो खिलजी वंश का जो प्रथम शासक हो जाता है वो कौन आता है? जलालुद्दीन हो जाता है। अगर अलाउद्दीन की बात करें, ये प्रसिद्ध शासक था। कौन था? प्रसिद्ध। खिलजी वंश का प्रसिद्ध शासक पूछ ले, प्रसिद्ध शासक कौन था? तो वह तुम्हारा हो जाता है कौन? वह हो जाता है अलाउद्दीन। ठीक है, अलाउद्दीन जलालुद्दीन का भतीजा हुआ करता था और इसका दामाद भी था। ठीक है, यही अलाउद्दीन को मारकर गद्दी पर बैठेगा, आगे हम देखेंगे। तो यहां पर तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। देखो इल्तुतमिश की तो कोई बात ही नहीं थी, ये तो बहुत पहले ही जा चुके हैं। ठीक है, फिरोज खिलजी ये हम आगे देखने वाले हैं। आगे देखेगा नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां दे रखा है क्वेश्चन में, दास वंश के पतन के प्रमुख कारण थे, क्या थे आपको बताना है। दास वंश या फिर गुलाम वंश, बात एक ही है। ठीक है, इसे दास वंश भी कहते हैं और इसे गुलाम वंश भी कहते हैं। तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। गुलाम वंश के पतन के प्रमुख कारण क्या थे आपको बताना है। पहला हो जाता है मंगोल आक्रमण, दूसरा था दास वंश के शासकों का विदेश होना, विदेशी होना, मतलब दास वंश के थे, गुलाम वंश के थे, उनके शासकों का विदेशी होना, और दे रखा है तुम्हारा उत्तराधिकारी नियम का अभाव। राइट आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल उत्तराधिकारी नियम जो थे उनमें अभाव था, नियमों में कमी थी। वही बात करते हैं दास वंश के शासकों का विदेश विदेशी होना, क्योंकि सारे के सारे अफगानिस्तान के थे, तो ये भी नहीं हो, ये भी हो जाएगा। ठीक है, और मंगोलों के आक्रमण इस समय बहुत ज्यादा हो रहे थे, सबसे ज्यादा मंगोली आक्रमण जो हुए थे वो खिलजी वंश में हुए थे, वो हम आगे देखने वाले हैं। बात करते हैं यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा, उपयुक्त सभी के कारण दास वंश के पतन के कारण हो जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है।
बारह सौ उनहत्तर ईस्वी में बलबन ने बंगाल के किस सूबेदार के विद्रोह को समाप्त किया था? वह सूबेदार कौन था ये आपको बताना है। पहला दे रखा है बुगरा खां, फिर दे रखा है तुम्हारा तुगरिल खां, फिर दे रखा है कैकुबाद और दे रखा है क्यूमर्स। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है, फटाफट कमेंट में लिख देना है। देखो बात करें, बलबन ने बंगाल के किस सूबेदार के विद्रोह को समाप्त किया था? तो बुगरा खां तो इसका बेटा था। बुगरा खां कौन था? इसका बेटा था। जब बंगाल ये बंगाल आया था युद्ध करने के लिए तो अपने बेटे किसके लिए? बुगरा खां को लेके आया था, ठीक है, ये हमने पहले पढ़ रखा है। तो बुगरा खां तो इसका बेटा था, तो ये तो होगा नहीं, ठीक है। बात करते हैं कैकुबाद बलबन का बेटा था, ये भी नहीं होगा, दोनों तो बेटे ही बेटे दे रखे हैं। फिर दे रखा है क्यूमरस और ऊपर दे रखा है कौन सा? तुगरिल खां। तो यहां पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो कौन हो जाएगा? तुगरिल खां हो जाएगा, है ना। राइट आंसर हो जाएगा तुगरिल खां। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहां पर इस प्रकार से भी आ सकते हैं कि यहां पर गाल छुपा हुआ है तो यहां पर भी गा है, यहां पर भी ला है, ठीक है, तो गाल यहां से बन जाएगा, इस प्रकार से याद कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, गुलाम वंश में कुल कितने सुल्तान बने थे? ये मैंने कल बता रखा है, आपके लिए कल की वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगी, है ना। तो गुलाम वंश के कुल कितने शासक बने थे? तो मैंने बताया था कितने शासक थे भाई, ग्यारह शासक थे। कितने? ग्यारह शासक थे। तो राइट आंसर कहाँ है? दस, बारह, ग्यारह या फिर बीस। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ग्यारह शासक बने थे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां रखा है गुलाम वंश का अंतिम सुल्तान कौन था? क्यूमरस, बुगरा खां, कैकुबाद, बलबन। राइट आंसर क्या होगा? मैंने कल आपको बता रखा है, ठीक है। बुगरा खां कौन था? बलबन का बेटा, ठीक है। बलबन कौन था? बलबन तो है ही, ठीक है, बलबन तो उससे पहले आता है, तो ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा, ठीक है। और बलबन का बेटा कौन हो जाता है? कैकुबाद भी हो जाता है। मैं कैकुबाद के बाद भी बेटे तो आए थे इसके, कैकुबाद का बेटा हुआ था कैमूर्स। ये क्यूमरस दे रखा है, कभी कभी क्यूमरस भी देगा और कभी कभी आपको कैमूर्स भी मिलेगा। क्या मिलेगा? कैमूर्स। तो ध्यान रखना क्यूमरस और कैमूर्स एक के ही नाम है, ठीक है। क्यूमरस और कैमूर्स एक के ही नाम है, तो यहां पर जो कैमूर्स हो जाएगा वो भी बलबन का बेटा हो जाएगा, ठीक है। तो विद्रोह किसके संग करेंगे? तुगरिल के साथ। इस प्रकार से भी काट के आंसर दे सकते हो आप, ठीक है। तो बात करते हैं बुगरा खां इसका बेटा हो गया बलबन का, कैकुबाद भी बेटा हो गया, मगर अंतिम कौन बना था? बेटे का बेटा बना था, तो वो हो जाता है क्यूमरस, जो किसका बेटा था? कैकुबाद का बेटा हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
अब यहां से स्टार्ट हमारा होगा कौन? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। कौन? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी यहां से स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। एक बार फिर पढ़ लेते हैं, खिलजी वंश कब से कब तक रहा है? तो बात करें 1290 से लेकर 1320 तक, है ना। 30 साल का कार्यकाल होता है खिलजी वंश का, ठीक है। कितने? 30 साल का। कैसे याद करें, यहां पर ला छुपा हुआ है तो ला कैसा है? तीन की आकार का है, तो समझ लेना 30 साल तक कार्यकाल किसका होता है? खिलजी वंश का होता है। तो 90 में 30 जोड़ेंगे कितना हो जाएगा? 1320। अब देखते हैं आगे की ओर। तो जलालुद्दीन जो खिलजी था वो खिलजी वंश का प्रथम शासक बनता है, ठीक है। अब बात करते हैं खिलजी वंश का प्रथम सुल्तान कौन थे, ये आपको बताना है। जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, या फिर अर्कली खां, या दे रखा है रुकनुद्दीन इब्राहिम। राइट आंसर क्या होगा? तो अभी हमने बताया खिलजी वंश का जो प्रथम शासक था वो कौन था? जलालुद्दीन खिलजी। और जो अंतिम शासक हो जाता है वो खुसरो खां हो जाता है या साबी आपको देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, यहां देखा है 1290 ईस्वी में जलालुद्दीन का राज्याभिषेक कहां किया गया था? जो जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी था उसका सत्रह सौ सॉरी सत्रह कह रहा हूं, बारह सौ नब्बे, ठीक है, क्योंकि 1290 में क्या होता है, गुलाम वंश समाप्त हो जाता है, गद्दी पर कौन बैठेगा? जलालुद्दीन खिलजी। तो 1290 ईस्वी में जलालुद्दीन का राज्याभिषेक कहां हुआ था? दिल्ली में, लाहौर में, या फिर किलोखड़ी में, या फिर सुल्तान मुल्तान। राइट आंसर बताएगा कौन सा हो जाएगा। देखो बात करते हैं जलालुद्दीन खिलजी, खिलजी एक इसके बाद आएगा प्रसिद्ध शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी तो होता है वो बाजार को नियंत्रित करता है। किसको? बाजार को नियंत्रित करता है। ये बस याद रखना है, बाजार को नियंत्रित करता है। जब बाजार में क्या होता है, बाजार में वस्तुएं बिकती हैं कैसे? किलो के हिसाब से। तो यहां पर किलो कहां पर छुपा हुआ है बस वो देखना है हमें, ठीक है। तो बात करते हैं बारह सौ नब्बे इसमें जलालुद्दीन का राज्याभिषेक कहां हुआ था, किलो कहां पर है? दिल्ली में किलो है, लाहौर में किलो है, या फिर किलो खड़ी में किलो है, या फिर मुल्तान में किलो है। तो आप कहोगे भाई किलो खड़ी में, किलो खड़ी में है। तो इसका मतलब बाजार नियंत्रण किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। तो इनका जो राज्याभिषेक कहां होगा? किलो खड़ी में, ठीक है। इस प्रकार से ट्रिक से याद रहेगा आपको, क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सार रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, खिलजी कहां के निवासी थे? जो खिलजी थे वो कहां के निवासी थे? अफगानिस्तान के, तुर्किस्तान के, इराक के, या फिर ईरान के? तो हमें इतना पता है कि इराक और ईरान से तो कोई आया नहीं था, ठीक है, इस समय। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा अफगानिस्तान के निवासी थे। जो खिलजी वंश का था, खिलजी कहां के निवासी थे? खिलजी अफगानिस्तान के निवासी थे। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां दे रखा है मलिक छज्जू ने, किसने? मलिक छज्जू ने जलालुद्दीन के विरुद्ध विद्रोह किया था। जो मलिक छज्जू था उसने जलालुद्दीन के विरुद्ध विद्रोह कब किया था, यह आपको बताना है।
बारह सौ नब्बे में, बारह सौ इक्यानवे में, बारह सौ बानवे में, बारह सौ तिरानवे में। राइट आंसर क्या होगा फटाफट बताइएगा, बताइएगा भाई राइट आंसर क्या होगा इसका। मलिक छज्जू ने अलाउद्दीन के विरुद्ध विद्रोह किया था। जब गुलाम वंश समाप्त हुआ, जब गुलाम वंश समाप्त हुआ, जलालुद्दीन खिलजी गद्दी पर बैठने के लिए चल दिए। उधर जो मलिक छज्जू था, कौन था? मलिक छज्जू था, वो भी गद्दी को हड़पने के लिए विद्रोह करता है। किससे? जलालुद्दीन खिलजी से। उसी समय कब? जब गुलाम वंश समाप्त होता है। तो कब हुआ होगा भाई? बारह सौ नब्बे में हुआ होगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा, क्योंकि बारह सौ नब्बे से लेकर तेरह सौ तीस तक, तेरह सौ बीस तक, क्योंकि तीस साल रहा था, तेरह सौ बीस तक कौन रहता है? ये हमारा खिलजी वंश रहता है। जैसे ही खिलजी वंश की स्थापना होती है, जलालुद्दीन और मलिक छज्जू के अनुसार विद्रोह होता है गद्दी के कारण, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा बारह सौ नब्बे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सीधी मौला की हत्या किस प्र, आ, किस प्रकार की गई थी? सीधी मौला की हत्या किस प्रकार की गई थी आपको बताना है। पहला दे रखा है वध करके, फांसी, हाथी से कुचलकर या फिर विष देकर। राइट बताइएगा। बलबन का चचेरा भाई हुआ करता था शेर खां, है ना, कल इससे पहले पढ़े थे। बलबन का जो चचेरा भाई हुआ करता था कौन था? शेर खां। शेर खां की मृत्यु किसके द्वारा की गई थी? बलबन ने अपने चचेरे भाई को विष देकर, क्या करके, विष देकर शेर खां की मृत्यु कर दी गई थी। ये तो आपको पता होगा, इससे पहले हम देख रखा है। तो यहां दे रखा है सीधी को है, सीधी मौला का, सीधी मौला की हत्या किस प्रकार की गई थी? तो इसको किसके द्वारा किया गया था भाई? हाथी से कुचलवाकर मरवा दिया था, है ना, जलालुद्दीन खिलजी ने। सीधी मौला की हत्या किस प्रकार की गई थी? तो इसको हाथी से कुचलवाकर मरवा दिया था। बहुत ही देखो नाम में जलालत भरी हुई है ना, तो जलालत भर के मारेगा, कैसे मारेगा भाई? हाथी से कुचलकर उसे मारा, है ना, तो ये जलालत ही तो है। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां देखा है जलालुद्दीन के शासनकाल में रणथंभौर का शासक था। जब जलालुद्दीन का शासक था, जलालुद्दीन के शासनकाल में रणथंभौर जो था उसका शासक कौन था, ये आपको बताना है। राइट आंसर बताइएगा क्या होगा? राणा राम, आ, राणा मानस राम सिंह या फिर धर्मपाल सिंह, विजय सिंह या फिर हो जाता है हम्मीर देव। राइट आंसर क्या होगा?
देखो आप ऐसे याद करो इसके लिए, जलालुद्दीन में डबल ला, ठीक है, जलालुद्दीन में डबल ला। यही बात करते हैं रणथंभौर में डबल भा, जैसे माँ बनाएगा ऐसे ही भा की तरह बनता है इस प्रकार से, है ना। ये हम डबल माँ कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, डबल माँ। तो डबल माँ यहां देख सकते हो। उसी प्रकार से डबल माँ कहाँ पे है ये देखिएगा, ठीक है। तो बिल्कुल याद रहेगा आपके लिए कि जलालुद्दीन के शासनकाल में रणथंभौर का शासक कौन था, तो वह हो जाता है हम्मीर देव। कौन था भाई? हम्मीर देव था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देवगिरी का शासक राजा रामचंद्र किस वंश का था? जो देवगिरी थी, देवगिरी का एक शासक हुआ करता था राजा रामचंद्र, ये किस वंश का था ये आपको बताना है। पहला दे रखा है क्षत्रिय, यादव, चौहान या फिर ब्राह्मण, किस धर्म का था? इसका भी ट्रिक है, दा से देवगिरी, चंद्र में भी दा देखने को मिलेगा और यहां पर भी दा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप क्या लगा देंगे, यादव। बात करें देवगिरी का शासक राजा रामचंद्र किस वंश का था? यादव वंश का था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बारह रहने वाला है। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। यहां दे रखा है तुम्हारा, मुस्लिमों का दक्षिण भारत पर आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? मुस्लिमों का दक्षिण भारत पर आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? कह सकते हैं मंगोलों ने आक्रमण, दक्षिण भारत पर आक्रमण किसके शासनकाल में किया था? पहला दे रखा है जलालुद्दीन के, बलबन के, अलाउद्दीन के या फिर ऐबक के। तो ऐबक तो बहुत पहले, कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश का था, ये तो बहुत पहले की बात हो गई, इस समय तो था नहीं। आपको पता है जब खिलजी वंश आया था उस समय मंगोलों का विद्रोह बहुत ज्यादा हुआ था। तो या तो होगा जलालुद्दीन या होगा अलाउद्दीन, ठीक है। ये बलबन भी नहीं रहने वाला क्योंकि बलबन भी गुलाम वंश से संबंधित है, ठीक है। तो बात करते हैं गुलामों का दक्षिण भारत पर आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? जलालुद्दीन, अलाउद्दीन। तो बात करें जो अलाउद्दीन था, इसने तो अपनी सेना में बहुत विस्तार किया था, है ना। जो अलाउद्दीन था अपने सेना में इसने बहुत विस्तार किया था, बहुत ही अच्छी अच्छी एक प्रकार से कह सकते हैं योजनाएं चलाई थी। मगर जो जलालुद्दीन था वो एक प्रकार से कह सकते हैं आ, निर्मम हृदय का था। किसका? निर्मम हृदय का। ये किसी को मारना नहीं चाहता था, ठीक है। तो इस प्रकार से राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा अलाउद्दीन के। मुस्लिमों का दक्षिण भारत पर आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? तो वो हुआ था अलाउद्दीन के शासन काल में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इसको देखिएगा। बारह सौ चौरानवे ईस्वी में सेनापति अलाउद्दीन खिलजी ने।
सेनापति अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण के किस राज्य पर आक्रमण किया था, ये आपको बताना है। जब बारह सौ चौरानवे में था उस समय इसका भतीजा हुआ करता था अलाउद्दीन खिलजी। कौन? अलाउद्दीन खिलजी था जलालुद्दीन खिलजी का भतीजा। जलालुद्दीन खिलजी का भतीजा भी हुआ करता था और इसका दामाद भी हुआ करता था, ठीक है, ध्यान रखना। अलाउद्दीन खिलजी जो था वो जलालुद्दीन खिलजी का भतीजा भी था और इसका दामाद भी था। क्या? दामाद भी था। बारह सौ चौरानवे ईस्वी में सेनापति अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण के किस राज्य पर आक्रमण किया था? पहला दे रखा है देवगिरी, केरल, तेलंगाना, कर्नाटक। तो ये तो सारे के सारे बिल्कुल अपोजिट हैं, बिल्कुल अलग हैं, है ना, राज्य हैं, उस समय राज नहीं हुआ करते थे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? देवगिरी। बारह सौ चौरानवे ईस्वी में सेनापति अलाउद्दीन ने दक्षिण के किस राज्य पर आक्रमण किया था? तो वह किया था देवगिरी पर। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बारह सौ बानवे ईस्वी में किस मंगोल ने दिल्ली पर आक्रमण करने का प्रयास किया था? एक होता है बारह सौ बानवे में, एक होता है बारह सौ चौरानवे में। ये दो आपको याद रखना है। कौन सा? बारह सौ बानवे और बारह सौ चौरानवे। बारह सौ बानवे और बारह सौ चौरानवे के दो युद्ध होते हैं मंगोलों वाले, जिनको अलाउद्दीन खिलजी जो होता है वो क्या कर देता है? खत्म कर देता है, मतलब इन्हें होने ही नहीं देता, है ना। तो ये दो आपसे पूछेगा कि एक बात बताइएगा कि अलाउद्दीन खिलजी के समय में कौन आ, कौन कौन सी सन में आक्रमण हुए थे जो उसने विफल किए थे? तो बारह सौ चौरानवे, बारह सौ बानवे और बारह सौ चौरानवे में। बारह सौ बानवे ईस्वी में किस मंगोल ने दिल्ली पर आक्रमण करने का प्रयास किया था? तो कौन था? अबू बकर, अब्दुल्ला, चंदेल खां या फिर तैमूर? राइट आंसर बताएगा कौन सा हो जाएगा। जो बारह सौ बानवे का एक विद्रोह हुआ था, ठीक है, बारह सौ बानवे का विद्रोह हुआ था, इसको विफल जो किया था वो था अलाउद्दीन। कौन था? अलाउद्दीन, सॉरी अलाउद्दीन होगा, यहां पर जलालुद्दीन होगा। कौन होगा? जलालुद्दीन। ध्यान रखना, इन दोनों की जगह कौन था जो विफल किया था? वो जलालुद्दीन ने किया था। बारह सौ बानवे में और बारह सौ चौरानवे के दो मंगोल युद्ध हुए थे, इनके लिए विफल किया था किसने? जलालुद्दीन ने। अलाउद्दीन होगा, जलालुद्दीन होगा, ठीक है। वही बात करते हैं बारह सौ बानवे ईस्वी में किस मंगोल ने दिल्ली के आक्रमण करने का प्रयास किया था? तो वह हो जाता है अब्दुल्ला। कौन था? अब्दुल्ला, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना। बारह सौ बयानवे का, बारह सौ बानवे का था और इसको जलालुद्दीन ने विफल कर दिया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जलालुद्दीन खिलजी ने मंडोर का दुर्ग राजपूतों से किस वर्ष जीता था?
जलालुद्दीन खिलजी ने मंडोर का दुर्ग राजपूतों से किस वर्ष जीता था? तो पहला दे रखा है बारह सौ इक्यानवे, बारह सौ तिरानवे, बारह सौ बानवे, बारह सौ छियानवे। राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है बताइएगा। इसी समय जीता था, कब? बारह सौ बानवे में, बारह सौ बानवे ही में जीता था, ठीक है, बारह सौ बानवे में जीता था। जलालुद्दीन खिलजी ने मंडोर का दुर्ग राजपूतों से किस पर जीता था? तो बारह सौ बानवे में जीता था। मैंने बताया दो याद रखना है, बारह सौ बानवे, बारह सौ चौरानवे। जीता कब? बारह सौ बानवे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां रखा है मंगोल अब्दुल्ला ने किस वर्ष पंजाब पर अधिकार किया था? जो मंगोल अब्दुल्ला था उसने किस वर्ष पंजाब पर अधिकार किया था? अभी हमने देखा था मंगोल अब्दुल्ला ने आक्रमण कब किया था? बारह सौ बानवे। तो अधिकार भी पंजाब पर यह कब करता था? बारह सौ बानवे में करता था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा ही हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है अलाउद्दीन खिलजी ने मालवा स्थित भीलसा की लूट किस वर्ष की थी? अलाउद्दीन खिलजी ने मालवा स्थित भीलसा की लूट किस वर्ष की थी आपको बताना है। बारह सौ बानवे, बारह सौ तिरानवे, बारह सौ चौरानवे, बारह सौ छियानवे। राइट आंसर क्या होगा? मैंने आपको बताया है, बस दो ही याद रखना है, बारह सौ बानवे और बारह सौ चौरानवे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बारह सौ बानवे। राजपूत का दुर्ग भी जीता इन्होंने, और यहां पर कह सकते हैं भीलसा की लूट भी उसी वर्ष की थी। कब? बारह सौ बानवे में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां रखा है किसने जलालुद्दीन खिलजी को कोमल हृदय वाला सुल्तान कहा है? जो जलालुद्दीन खिलजी था वो कोमल हृदय वाला था, कह सकते हैं मुसलमानों को मारना नहीं चाहता था, ठीक है। तो बात करते हैं किसने जलालुद्दीन खिलजी को कोमल हृदय वाला मुसलमान सुल्तान कहा है, क्योंकि जो मंगोल दो थे वो सभी के सभी मुसलमान थे और खिलजी वंश पर आक्रमण कर रहे थे। ये कहता है कि मैं इनको मारना नहीं चाहता हूं क्योंकि ये मुसलमान हैं। तो बात करते हैं, पहले रखा है हबीबुल्लाह ने कहा है, प्रोफेसर एस आर शर्मा ने कहा है, या फिर लेन पूल ने कहा है, अशोक मेहता ने कहा है। राइट बताइएगा कौन सा होगा? कोमल हृदय वाला सुल्तान जो कहा है वो कहा है प्रोफेसर एस आर शर्मा ने। किसने? प्रोफेसर एस आर शर्मा ने कहा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है हृदय परिवर्तन अशोक की भांति जलालुद्दीन खिलजी मानव प्रेम और विश्वास के साथ राज करना चाहता था, किसका कथन है?
हृदय परिवर्तन अशोक की भांति जलालुद्दीन खिलजी मानव प्रेम और विश्वास के साथ राज करना चाहता था। ये किसका कथन है आपको बताना है। प्रोफेसर आस एस आर शर्मा ने, ये नहीं होगा, इन्होंने कहा था कोमल। कोमल मतलब प्रोफेसर हैं, प्रोफेसर है ना, तो ये लड़ाई झगड़ा तो करेंगे नहीं, तो कैसे होंगे, कोमल होंगे। बस ये हमने ट्रिक बना ली यहां पर। अब बात करते हैं हृदय परिवर्तन अशोक की भांति जलालुद्दीन खिलजी मानव प्रेम और विश्वास के साथ राज्य करना चाहता था, ये कथन किसका है? तो पहला दे रखा है तुम्हारा प्रोफेसर एस आर शर्मा, ये तो होंगे नहीं, हमने काट ही दिया क्योंकि कोमल है ये। तो बात करते हैं, फिर दे रखा है लैनपूल ने, या फिर दे रखा है एल्किंस्टन ने, या फिर हबीबुल्ला ने। राइट आंसर क्या होगा बताइएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हबीबुल्ला ने। किसने? हबीबुल्ला ने कहा है। पहले मारा उसके बाद प्रेम की बात हो रही, क्योंकि अशोक ने भी पहले कलंजर बहुत युद्ध किए थे, ठीक है, जिसमें क्या हुआ था, बहुत खून रक्तचाप हुआ था, तभी अशोक का जो हृदय हुआ था परिवर्तित हुआ था। वही रखा है जलालुद्दीन हृदय का परिवर्तन, ठीक है, इसलिए हम क्या लगाएंगे, हबीबुल्ला लगाएंगे। राइट आंसर ऑप्शन नंबर द होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत सही अर्थों में किस इस्लामी राज्य नहीं हो सकता। कह रहे हैं दिल्ली सल्तनत सही अर्थों में कभी इस्लामी राज्य नहीं हो सकता, किसका कथन है? यह कथन बलबन का भी था, सॉरी इल्तुतमिश का भी यह कथन था कि दिल्ली सल्तनत कोई भी मुस्लिम राज्य में कन्वर्ट नहीं कर सकता। तो वही दे रखा है यहां पर दिल्ली सल्तनत सही अर्थों में कभी इस्लामी राज्य नहीं हो सकता, यह कथन किसका है? वहां पर इल्तुतमिश का था, यहां पर यह कथन किसका है ये आपको बताना है, क्योंकि इल्तुतमिश यहां तो ऑप्शन में है नहीं जो हम लगा सकें। देखिएगा, जलालुद्दीन खिलजी का, बलबन का, अलाउद्दीन खिलजी का, या फिर रजिया का। तो हृदय परिवर्तन किसका हुआ? कोमल हृदय किसका हुआ? जलालुद्दीन खिलजी का। तो वही कहेगा कि भाई जो दिल्ली है वो पूरी राज्य से इस्लामिक राज्य नहीं हो सकता। किसने कहा? जलालुद्दीन खिलजी ने। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, मैं एक मुसलमान हूं और मुसलमानों का रक्त बहाने की मेरी आदत नहीं है, किसका कथन है ये आपको बताना है, क्योंकि आपको पता है सबसे ज्यादा मंगोल आक्रमण किसमें हुए थे? खिलजी वंश में हुए थे। और खिलजी वंश के समय कौन था? प्रथम शासक जो था जलालुद्दीन खिलजी था। यही कोमल हृदय के लिए कह सकते हैं अशोक के अनुसार परिवर्तित हो गया था कि मुसलमानों को नहीं मारूंगा, उनका रक्त मैं नहीं देख सकता। तो भाई रखा है मैं एक मुसलमान हूं और मुसलमानों का रक्त बहाने की मेरी आदत नहीं है, यह कथन किसका है? यह कथन जो है बलबन का है, रजिया का है, सिकंदर लोदी का, या फिर जलालुद्दीन खिलजी का। तो आपको पता है जलालुद्दीन खिलजी का। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
यहां दे रखा है क्वेश्चन, मैं एक मुसलमान के बाल को ऐसे दस किलो, मैं एक मुसलमान के बाल को ऐसे दस किलो की तुलना में महत्वपूर्ण मानता हूं, दस किलो की तुलना में महत्वपूर्ण मानता हूं। रणथंभौर ना जीतने के संबंध में किसने कहा था? रणथंभौर ना जीतने के संबंध में किसने कहा था? इल्तुतमिश ने, जलालुद्दीन खिलजी ने, अलाउद्दीन खिलजी ने या फिर बलबन ने? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जलालुद्दीन खिलजी ने कहा था, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी जो है वो कुछ नहीं करता है, अपनी सेना में बढ़ोतरी करता है और अपने जो राज्य की जो प्रजा होती है उसकी देखभाल करता है, ठीक है। ये इसका काम था अलाउद्दीन खिलजी का, क्योंकि ये प्रसिद्ध शासक हो जाता है, बहुत बड़ी सेना तैयार करता है, स्थायी सेना करता है, घोड़ों की दागनों की प्रथा चलाता है, ये हम लास्ट में देखेंगे, ठीक है। तो बात करते हैं, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जलालुद्दीन खिलजी का। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है खिलज क्या है? जो खिलज है वो एक क्या है? शहर का नाम है, फल का नाम है, व्यक्ति का नाम है या फिर कबीले का नाम है। तो बिल्कुल इजी है, शहर का नाम तो है नहीं, ना फल का नाम है, ना ही व्यक्ति का नाम है, ये एक कबीला या फिर वंश का नाम हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बारह सौ छियानवे ईस्वी में जलालुद्दीन का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? अब देखिएगा, जो अलाउद्दीन खिलजी हुआ कर, जलालुद्दीन का राज्याभिषेक बारह सौ छियानवे में नहीं, ये गलत है, ये गलत है, यहां पर अलाउद्दीन होना चाहिए, अलाउद्दीन, ठीक है, यहां पर अलाउद्दीन होगा। बारह सौ छियानवे ईस्वी में अलाउद्दीन का राज्याभिषेक कहां हुआ था? जो जलालुद्दीन का राज्याभिषेक हुआ था वो हुआ था बारह सौ नब्बे में, क्योंकि जलालुद्दीन कब बना था शासक? बारह सौ नब्बे में। अब पांच साल का कार्यकाल हो जाएगा खत्म उसका, ठीक है, पांच साल का कार्यकाल खत्म हो जाएगा। याद करने की ट्रिक है ये, पांच साल के बाद कार्यकाल खत्म होगा और वहां पर जो अलाउद्दीन है, जो उसका भतीजा और उसका दामाद कहा जाता है, ठीक है, वह इसकी मृत्यु कर देगा और छठी साल में कौन बैठेगा? छठी साल में बैठेगा अलाउद्दीन खिलजी। तो बारह सौ छियानवे ईस्वी में अलाउद्दीन का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था ये आपको बताना है। पहला दे रखा है दिल्ली में, लाहौर में, या फिर किलोखड़ी में, या फिर मुल्तान में। तो आपको पता है अलाउद्दीन खिलजी जो है वो बाजार नियंत्रण की कार्यवाही करता है ना, बाजार नियंत्रण की कार्यवाही, बाजार नियंत्रण की कार्यवाही आपको देखने को मिलती है यहां से। तो बाजार में क्या करेंगे भाई, किलो से तोलेंगे, है ना। तो यहां पर भी क्या होगा, इसका भी राज्याभिषेक कहां हुआ, किलो खड़ी में हुआ। खिलजी वंश का प्रथम शासक जलालुद्दीन खिलजी था, उसका भी राज्याभिषेक कहां हुआ, किलो खड़ी में। अब उसका भतीजा, उसका दामाद उसे मारकर गद्दी बैठेगा बारह सौ छियानवे में, तो ये भी कहां का राज्याभिषेक करवाएगा, ये भी राज्याभिषेक करवाएगा किलो खड़ी में ही, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे की ओर।
यहां दे रखा है तेरह जून उन्नीस सौ नब्बे, सॉरी उन्नीस सौ कह रहा हूं बारह सौ, तेरह जून बारह सौ नब्बे ईस्वी को किलोखड़ी महल में राज्याभिषेक हुआ था। ध्यान देखो, वहां पर था बारह सौ छियानवे जो हुआ था जलालुद्दीन अलाउद्दीन खिलजी का राज्याभिषेक। अब यहां पर पूछ रहा है छह साल पहले, मतलब बारह सौ नब्बे, तो तेरह जून बारह सौ नब्बे में किलोखड़ी महल में किसका राज्याभिषेक हुआ था? जलालुद्दीन खिलजी का, बलबन का, गजनबी का या फिर अकबर का? तो इसका जो राइट आंसर होगा जलालुद्दीन खिलजी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। यहां दे रखा है बारह सौ छियानवे में, बारह सौ छियानवे में मुल्त आ, सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी कहां का सुल्तान बना? बारह सौ छियानवे में सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी कहां का सुल्तान बना? हम क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं बारह सौ छह से लेकर बारह सौ छह से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस तक अभी पढ़ रहे हैं। बारह सौ छह से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस पानीपत के युद्ध तक किसका कार्यकाल रहता है? भाई दिल्ली सल्तनत रहता है। क्या रहता है भाई? दिल्ली सल्तनत का कार्यकाल रहता है। तो यहां पर राइट जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दिल्ली, है ना। तो जो बारह सौ छियानवे ईस्वी में सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी कहाँ का सुल्तान बना? तो भाई दिल्ली का सुल्तान बना था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहां देखा है अलाउद्दीन खिलजी के पिता का नाम क्या था? अलाउद्दीन खिलजी के पिता का नाम क्या था? रखा है मोहम्मद शाह खिलजी, मोहम्मद अली खिलजी, शहाबुद्दीन खिलजी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अलाउद्दीन खिलजी के पिता का नाम क्या था? वह हो जाता है शहाबुद्दीन। हाँ ठीक है, शहाबुद्दीन खिलजी, ठीक है। कौन था? शहाबुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन शहाबुद्दीन, ठीक है। इसे याद करने की ट्रिक चलो थोड़ी सी बना देते हैं। यहां पर अलाउद्दीन में आपको ला देखने को मिलेगा और आ भी देखने को मिलेगा। आ में भी आपका इस प्रकार से है और ला में भी आपका इस प्रकार से है ना। तो हा कैसे बन जाता है? हा ऐसे बन जाता है ना, बन जाता है बिल्कुल। तो आपको सिहा, यहां पर हा देखने को मिलेगा, बस सिहाबुद्दीन खिलजी, याद हो गया ना, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहां से हमारा जो हो जाता है अला जलालुद्दीन खिलजी, ठीक है, जलालुद्दीन खिलजी यहां पर खत्म हो जाता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही देखने वाले हैं। अगली वीडियो में कैसे देखेंगे, अलाउद्दीन खिलजी के बारे में देखने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और वीडियो को रिस्पॉन्स देना है, वीडियो को शेयर करना है, ठीक है। लाइक तो हंड्रेड परसेंट करना है और पीडीएफ डाउनलोड करना ही करना है, क्योंकि पीडीएफ डाउनलोड नहीं करोगे तो रिवाइज करने में बहुत दिक्कत आने वाली है, ठीक है। तो पीडीएफ क्या करना है, पीडीएफ डाउनलोड करना है आपको कहां से, W W W paper hacker dot in से। तो फ्रेंड्स धन्यवाद।